So hello guys, welcome to my YouTube channel Ritik technical support. इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आप अपने गूगल अकाउंट का जो पासवर्ड है अगर वो भूल जाते तो कैसे आप अपना Google Account Ka Password को पता करेंगे, वो हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। ठीक है, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लेना है। सो फर्स्ट ऑफ ऑल हम ओपन करते हैं अपने डिवाइस के सेटिंग्स को एंड यहाँ पे हम क्लिक करेंगे अकाउंट्स एंड बैकअप्स पे। अकाउंट्स पे हम लोग क्लिक करते हैं, यहाँ पे हम अपना अकाउंट पे ओपन करते हैं, गूगल अकाउंट पे। ठीक है, गूगल अकाउंट पे क्लिक करेंगे यहाँ पे। ओके, सो जैसे कि हम यहाँ पे न्यू लॉगिन करते हैं, ठीक है, तो ऐड अकाउंट पे क्लिक करते हैं। ऐड अकाउंट पे क्लिक कर दिया हम लोगों ने, तो गूगल को हम यहाँ पे सेलेक्ट कर लेते हैं। ठीक है, चेकिंग इन्फो का ऑप्शन आ गया, हम अपना लॉक स्क्रीन का पासवर्ड डाल देते हैं। अब देखिए यहाँ पे हम अपना ईमेल आईडी डालते हैं, जैसे कि ये हमारा ईमेल आईडी है। ठीक है, नेक्स्ट पे हम क्लिक करते हैं। अब यहाँ पे बोला जाता है इंटर your password. Password तो हमें पता नहीं है, अब हमें पासवर्ड को पता करना है। ठीक है, तो हम क्या करेंगे, फॉरगेट पासवर्ड पे क्लिक करेंगे। ठीक है, फॉरगेट पासवर्ड पे क्लिक करने के बाद जो है यहाँ पे आपको बोला जाता है इंटर द लास्ट पासवर्ड, मतलब अगर पासवर्ड आप लोगों ने चेंज किया होगा तो यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा, आप नया पासवर्ड न डालते हुए अपना ओल्ड पासवर्ड भी डाल सकते हैं। ठीक है, बट अगर आपको अपना ओल्ड पासवर्ड भी नहीं मालूम है, ट्राई अनदर वे पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे हम अपना कंट्री को सेलेक्ट कर लेंगे। ठीक है, और कंट्री सेलेक्ट करने के बाद जो है जो भी नंबर हमारा ऐड है, जैसे यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग जीरो सिक्स वाला नंबर ऐड है हमारा यहाँ पे, तो वो नंबर को हम यहाँ पे टाइप करेंगे। टाइप करने के बाद जो है हमें उसमें ओटीपी आएगा। ओटीपी डालने के बाद हमें नया पासवर्ड क्रिएट करने का भी ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। ठीक है, तो सिंपल आप इस तरीके से अपने गूगल अकाउंट का पासवर्ड को पता कर पाएंगे। ठीक है, सो टॉपिक इज कवर. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.